नमस्कार मैं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं RPS समाचार आए शुरुआत करते हैं आज की खास ख़बर से ओनर किलिंग के दोशी पिता पुतर सहिद चार को उम्रकैद प्रेम प्रसंग में बेटी की हत्या कर शवगंगा नदी में फेका था 12 सगवर थाना छेतर में प्रेम प्रसंग से नाराज पिता ने अपनी बेटे भाई वा भतीजे की मदद से बेटी पर ज्वलन शील परदाट डाल कर उसकी हत्या कर गुना चुपानी के लिए शवगंगा नदी में फेक दिया था इस संसनी खेच केस की अंतिम सुनवाई पूरी होने के बाद कोट ने पिटा पुत्रवा भाई भतीजे को दोशी ठेराते हुए उम्रकैत की सजा सुनाई है इसके साथ ही सभी पर 25-25 जार का जुर्माना भी लगाया है बतादे की बारा सगवर थाना चेत्र का पचासा गाउनिवासी शिवशंकर पुत्र वैजनात में 28 अगस्त 2015 को रिष्टे में लगने वाले साडू पचचेरे भाई रामप्रताप यादव उर्फ छेदू उसके भाई रणवीर रामप्रताप की बेटे सिंध राजवा भती विदेश पर रामप्रताप की नावालिक बेटी बीना को गायब करने की रिपोर्ट दर्च कराई थी उसका अरुप्षा की पड़ोसी रामप्रताप की बेटी पुत्री बीना चंद्रका देवी इंटर कॉलेज तंगापुर 12 सगवर में विज्ञान वर्ग में कक्षा 11 की चात्रा थी जिसका किसी युवक से प्रेम प्रसंग था इसकी जानकारी किसी तरह किशोरी के परिश्णों को हो गई थी आप प्रोशित रामप्रताप यादम ने अपने बेटे सिंध राज भाई रणवी बभती जे विंदेश के साथ मिलकर 24 अगर्स्त 2015 की रात बीना की प दिश सेविकार से रात में ही जंगल के रास्ते कंद्रा बाबा की कुचिया के पास गंगा नदी के किनारे पहुंचे जहां उफार में वहरेई गंगा नदी किनारे खड़ी एक नाव में शब रखकर दीच धारा में फेक दिया था पुलिस ने जाल डालकर शब खोश्रे का काफी प्रयास किया था लेकिन इसमें उने सफलता नहीं मिली ततकाली एस और श्रीकांग दुवेदी ने 29 अगस्त 2015 चारुआ रुप्यों पर हत्या की धारा बढ़ाते हुए 30 अगस्त 2015 को गिरफतार कर जेल भीज़ दिया था साक्षे कत्रित कर आई ओ ने 27 जुलाई 2016 को को कोट में चार्ज शीट दाखिल की थी तभी से केस फास्ट्रेक कोट में विचारा धीन था शुकरवार को मुकदमे की अंतिम सुनवाई पूरी हुई जिसमें शाशी किये अधिवक्ता मनोश पांडे की दलीनों वपुलिस द्वारा एकत्रित साक्ष के आधार पर एडी जे खबरों में अब तक लिए बस इतना ही फिर हो गई आपसे मुलाकात कुछ ऐसी बड़ी खबरों के साथ तब तक लिए नमस्कार और देख तेरी आर्पयस समाचाब